दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel fun study में। दोस्तों, जिस दिन कर्तव्य सीरीज के अनाउंस हुआ था उस दिन दोस्तों वीडियो अपलोड की गई थी, उसमें आपको इंडेक्स वाइज बताया गया था कि जिस क्रम में क्लासेस अपलोड होंगी। दोस्तों, उसी क्रम में हम लोग तीन टॉपिक कवर कर चुके हैं, जिसमें भारत का सामान्य परिचय, भारत की सीमा एवं पड़ोसी देश, भारत का भौतिक स्वरूप। दोस्तों, चौथा टॉपिक आज है अपवाह तंत्र, जो कि दोस्तों वनडे एग्ज़ाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। लगभग सभी एग्ज़ामों में एक से दो क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों, आज से हम लोग अपवाह तंत्र के बारे में पढ़ेंगे। अगर दोस्तों हमारी वीडियोज आपको पसंद आए तो आप शेयर ज़रूर करिएगा। अगर आप हमारे चैनल से लगातार जुड़े हैं तो आपको नया नॉलेज ज़रूर मिलेगा। दोस्तों, अपवाह तंत्र में सबसे पहला पॉइंट है, भारत में नदी तंत्र को मुख्यतः दो भागों में विभक्त किया गया है, जिसमें दोस्तों पहला हिमालय नदी तंत्र और दूसरा दोस्तों प्रायद्वीपीय नदी तंत्र। नेक्स्ट पॉइंट दोस्तों, हिमालय की नदियों का जल संग्रहण क्षेत्र प्रायद्वीपीय भारत की नदियों की तुलना में अधिक है। दोस्तों, जो हिमालय की नदियां हैं उनका जल संग्रहण क्षेत्र मतलब दोस्तों जो वो मैदानी क्षेत्र में विस्तार पूर्वक बह रही हैं, उस रूप में दोस्तों प्रायद्वीपीय भारत की नदियों से की तुलना में अधिक विस्तृत हैं। नेक्स्ट पॉइंट दोस्तों, हिमालय की नदियां प्रायद्वीपीय भारत की नदियों की तुलना में काफ़ी अधिक लंबी हैं। दोस्तों, लंबाई में भी फ़र्क है। अब दोस्तों हम लोग देखेंगे कि हिमालय नदी तंत्र कौन से हैं। दोस्तों, जो नदियां मुख्यतः दोस्तों हिमालय से निकलती हैं वो हम लोग हिमालयी नदी तंत्र में डिस्कशन करेंगे, जिसमें दोस्तों मुख्यतः गंगा नदी तंत्र, सिंधु नदी तंत्र और ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र। नेक्स्ट है दोस्तों प्रायद्वीपीय नदी तंत्र। जो नदियां मुख्यतः दक्षिण भारत में प्रवाहित होती हैं उन्हें दोस्तों हम लोग प्रायद्वीपीय नदी तंत्र के अंतर्गत अध्ययन करेंगे। और इसको दोस्तों दो भागों में है, एक जो अरब सागर नदी तंत्र, नेक्स्ट बंगाल की खाड़ी नदी तंत्र। दोस्तों, जो नदी अरब सागर में जाकर अपना पानी गिराती हैं उनका अध्ययन करेंगे, और जो दोस्तों बंगाल की खाड़ी में अपना पानी गिराती हैं उनका अध्ययन दोस्तों क्रम वाइज हम करेंगे। कल से दोस्तों गंगा नदी तंत्र के बारे में वीडियोस अपलोड होंगी। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियोज पसंद आए तो आप लाइक करिए और शेयर करिए। दोस्तों, अगर आप हमारे वीडियो से लगातार जुड़े हैं तो आप अपने आगामी एग्जाम में ज़रूर सफल होंगे। धन्यवाद दोस्तों।